आप देखरों टेक फाइबर सो आज के इस वीड़ों में बात करने चाहरा हूं जैनिवाए 6 के बारे में जो हम लोग के लिए आज चुकाया है एसूर 6 जी से नॉर्मली जैनिवाए 6 जो है वो कहा जाता है ज्यादा ब्लोट वे फ्री है जैनिवाए 5 से ओ कापी ज्यादा लोग नस्टॉक अंड्रोड के तरह बनाने कोशिश करी है तो चला है इस वीडियो को सार्ट करते हूं बता तो कि आप लोग कैसे जैनिवाए 6 को अपनी जैनफो जैनिवाए 6 जैनिवाए 6 जैनिवाए 6 जैनिवाए 6 लिंक में आपको नीचे दिस्क्रिप्शन में दे दूंगा एंड सेकंड फाइल रहेगी मैजस तो यह एक्चली मैजस तो यह कहना तो नहीं चाहता कि आपको फ्लैश करनी ही है लेकिन हर एक जो भी आप लोग को दूसरे फोन के अंदर आफ्टर देखने हो मिलता है उसको फ्लैश करने पाद आई इसको फ्लैश करना थीक बनता है जिससे बूट लूप ना आए तो चला है इस इसको स्टार्ट करते आप लोग को जाओ रिकारी के अंदर और वस्ट अव लोग को यहाँ पर कहल ऑफ लोग को सिंपल कर देना है इदर कंसल और आज आना है यहाँ पे में स्क्रीन पर में आने की पार आपको टाप करना है बैक अप सलेके साब चाइश को और एक अपने पूरे-परे फोन का बै अगर कुछ गरबढ होती है इंस्टलेशन के टाइम पे तफे आप लोग वापस से अपने ओरिशनल फॉर्मवे पे वापस जा सकते हो अब आप लोग ने जैसे बैक अप बना लिया आपको टाप करना है वाइब और यहां पे एक बार आप लोगो फैक्टर डेटा रिसेट कर देना है जिससे इंटरनल स्टोयश की जो इंक्रिप्शन है वो यहां पे हट जाए और अब हम लोग इंस्टलेशन के लिए हाफ रेड यहां पर आप लोको टाप करना है हों अप मैजिसowan को इसको घर देना फ्लैश तो यहां पर चोंने के लिए थोड़ा सा टाइम लगी गा तो अबस्को Belumj你 पहां अब एक से दो मार्ट लग जाएंगे तो इसकों तो हम लोग अच्h से फ्लैश होने देगे सब्सक्राइब करें तो इसको पुई दैसे यहां पे इंस्टॉल हो चुका है अब आप लोग करना रीबूट सिस्टेम जिसे अब हम लोग बूट कर जाएं एसुस जिन फोन जी का जो जन्यूए 6 आता है उसके अंदर तो इसको फर्स बूट को नॉमली 3-4 मिनेट लग जाए सब हम लोग जन्यूए 6 के इंदर आ चुके हैं और आप लोग देख सकते हैं यहां पे अभी कुछ भी नहीं है एक्चली सब चीज लोड हो चुकी है लेकिन यहां पे जो नाविगेशन बार है और क्विक सेटिंग्स पैनल जो है वो अभी ओपन नहीं होगा तो अभी अग गुर्ण नटिफ़ेशन पैनल भी अप्रों नहीं फ्कर आप एक्सली यह इसको आप लोग फिक्स कर सकते हैं अपने आपसे आप आपँ करना है कि आपने फॉन को लुक करना है लोग करने बाद इसको बाद चालू करने वलब एसी स्क्रीन अन करने है एं दन आप लोग को देहलेनम आलगों कि tap hold press hold करके रखना है आप लोगों power button को and then जैसे ये आ आए आपको कर देना यहाँ पे back या फिर आप लोगो कहीं on tap कर देना है and then जैसे आप लोग इसको open करोगे आप के सामने आ जाएंगे यह home button यहाँ पे आ चुका और साधी साथ आप लोगो quick settings panel भी दिखने हो मिल जाएगा well अगर मैं सच का हूँ तो मुझे अभी भी यह close to stock android नहीं लगता asus ने काफी ज्यादा मेहनत करी है इसको stock android के जैसा बनाने की लेकिन मुझे अभी तक इसको stock android कहने का मौका नहीं मिला है यह अभी भी इसके अंदर इन लोग ने बहुत सारा junk भर के रखा है for example weather app है and then यहाँ पे गैलरी है तो यह asus का ही है और आप लोग जो भी जनफोन 6z रहेगा तफि उसके अंदर आप लोग देख सकते हो कि आप लोग को google का photos app भी मिलेगा तो actually dual apps हो जाएंगे वो दोनो दोनो तो यहाँ पे प्राव्लम हो जाएगा आप लोग देख सकते हैं यहाँ यहाँ पे mxplayer pro भी है साथ वाया ब्रावजर प्री इंस्टॉल्ड है जिसको आप लोग अनिस्टॉल कर सकते हो तो जैसे मैंने यहाँ पे कर दिया अनिस्टॉल तो यहाँ यह यह अनिस्टॉल हो जाता है रेट्रो म्यूजिक प्लेयर आपको जो x के अंदर देखने हो मिलता है वो यहाँ पे भी आप लोगो देखने हो मिल रहा है साथी साथ gcam भी है तफिव वो मुझे अच्छा लग रहा है कि आखे इन लोग ने gcam दिया है तो यह एक्चली 6.2 वाला वर्जिन है gcam का और यहाँ पे अगर आप लोग इसको अपडेट पर लेकिन यह जो प्रॉब्लम है हो हर एक वेरेंट पर दिखनों मिलेगी 3 या फिर 4 या फिर 6 कि शटर जो है वो काम नहीं करेगा अगर आप लोग गूगल कामरा को अपडेट करते हो मैनुली तो यह मुझे थोड़ा सा अलग लगा कि अगर आप लोग अपडेट करना से और यहां पर आंडोड वर्जिन है 9 April 1st का security patch देके रखा है तो यह थोड़ा सा अलग लगता है यार मुझे लगा कितना पुराना अभी चल रहा है जलाई और इस वक्त देरें Android security patch 1 April का तो यही था भाया ZenUI 6 आप लोग को अगर यूज करना तो आप लोग कर सकते यह आ गया और आप लोग को थोड़ा सा ताजुक भी होगा कि यार यहां पर कुछ भी नहीं है आप लोग को बटन सक देखने हो नहीं मिलेंगे और यहां पर जो swipe up वाला animation आता है वो भी थोड़े time बात चला जाता है तो यह थोड़ा सा मुझे अलग लगा कि कुछ तो रखना चीए अब लोग को नीचे कि जिससे पता चल जाए कि हाँ होम स्क्रीन पर हम लोग आ चुके हैं लेकिन आप लोग मैनुली एड कर सकते हो तो बस यार अब चलो यार बतातो हूँ इसका review क्या है कैसा है चलो start करते हैं अब लोग कैसे इंस्ट्राल कर सकते हैं ZenUI 6 को अपने Zen4 Max Pro के उपर अब बात करते हैं इसके review के बार में तो first यह बग मुझे यहाँ पर देखना हो मिलता है जो है dark mode का well dark mode आप लोग पता ही होगा जो भी आप लोग AOSP ROMS उसकरते हो उनके पर dark mode रहता है तो फी जितना भी element रहता text element तफी वो light उस पर आजाता है कि हम लोग पढ़ सकें और यहाँ पर एक ऐसा dark mode आप लोग देख सकते हो अपने screen के उपर कि यहाँ पर आप लोग देख सकते हो एक message है मुझे what's happened सारे साच जो group का नाम है वो पुछ देसे dark है तो फी dark पर ही dark मुझे अच्छे समझ मे नहीं आ रहा तो नहीं समझ में आ रहा अब लोग देख सकते हो जो message है जिसको मैंने reply कर रहा है तो फिर वो भी पुछ देसे dark है तो यह मुझे बिल्गुल अच्छा नहीं लगा कि लोग ने dark mode जो दिया है उसको optimize करना चाहिए वो लोग नहीं optimize नहीं कर रहा है तो next bug के बा लेट करते हो 6.3 के उपर तफ भी जो shutter है वो काम नहीं करता तो अब बात करते हैं यहापे बाकी UI elements के बारे में तो अला कि सब चीज सेम है ZenUI 5 मैं यूज करता हूँ Zenfone Max M1 के अंदर है और मारा की इसके पर थोड़ा सा slow processor है इसलिए lag करता है बट मैं 6.36 के वी उपर भी move करा हूँ तो थोड़ा बहुत lag मुझे देखने हो मिल रहे थे थोड़ा बहुत कह सकता हूँ उतना भी जादा बरबाद नहीं है ZenUI 6 और bloatware के बारे में थोड़ा देर बात में बात करता हूँ और यहाँ पर आप लोग देख सकते है कॉल स्क्र जयो नहीं है माय जैसे एक ब्राइटनेस बग था या पलोग जैसे ब्राइटनेस को कंपर देते वह अपने बढ़ जाता था और कोई भी आप्स बैक्राउं में नहीं थे तो सेम पड़ मुझे इसके पर मिला मैं ब्राइटनेस कंपर रहा हूँ डाक रूम था और अपने आ अब बात करते इसके बैटरी बैक आपके बारे में तो बैटरी बैकप उतना जादा इसका नहीं है वह बहुता था नहीं है इसको यूजुदर दे सकता अपनी के जाह ने मैं उतभी वारे बसाना के सकतidän ए आपनी स्करीन के और नियां पर यहाँ प्छिंट पर सिक एंडम ह लेके आया था और यहां पर जो स्क्रीन टाम देखनों मिल रहा है वह थी आस नाइटी नाइट का तो उतना भी जाद अच्छा बैटरी बैकप नहीं है उतना भी बुरा कह सकता हूं बहुत बुरा बैटरी बैकप है तो अगर आपको पीवेस के साथ यूज करते हो इसको तो यहां पर इसके साथ जो इन-बिल्ड करनल देखनों मिलता है वह काफी ज्यादा विकार है अगर डेवलपर्स के वीडियो देखेंगे उन लोग को मेरे एक सेलेशन रहेगा कि यह करनल को आपको चेंज कर तो पाफी जाल अचारेगा क्योंकि वह परफॉमेंस पर भी रिश को मैं यूज नहीं करता है वाट्साप इंस्टाग्राम और कैल्सी बस यही तीन चीजों को मैंने यूज करा है तो आप लोग देख सकते हैं नेक्स स्क्रींशॉट थर्टी परसंट पर ओच गया है तो थ्री आस्रिफ्टी इन मिनिट्स का स्क्रीन ताम मिल रहा है तो ऐसल थोड़ा से डाउन्डोड्स और स्टफ क्योंकि हर कोई डाउन्डोड करता है तो यहां पर मैंने बाकी रॉम्स में भी टैस्ट करता है तो फिर उसके अंदर ऐसा कुछ भी प्रॉलम देखें उन्हीं मिलता था कि एडियम आप यूज करते हो तो इतना बाटरी डेन होगा पर इसके उपर कापी जादा बाटर यहां और बस चार्जिंग इसूस भी है इसके उपर चार्ज में थोड़ा सा टाइम लेता है फो तुपाई आर्स का चार्ज टाइम ले रहा है बसा अगर आप तो पीवेश करते हो तो टू तु त्री आर्च लग जाते हैं इसको कुई यही था मेरा रिप्यू जाए तो अब मैं यह क्वेशन आ रहा है क्या इसको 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 इंस्टाल करना चाहिए या पर नहीं इसके इतने बग्स हैं वैल इसके नदर एक और बग्स है जो है ऑडियो रिलेटेट तफिर अगर उसको भी फिक्स कर दिया तो कापी जा के बारे में discussion जो हो रहा है तब मुझे नहीं लगता कि यह fix हो सकता है क्योंकि क्या करें लेकिन इसके पर headshot का एक बग है काफी बेकार बग है आप लोगो sound quality उतने इच्छी ने मिल तीस से आपको echo सुनाई देता है और पदा नहीं आप लोगो vocals नहीं सुनाई देंगे आप लोगो नए वीडियो में सब तक के लिए बारे में आख स्यूव पिल दा आप लोगो देव विडियो बाई and take care